महाअष्टमी को माँ का खोइछा भरने की परंपरा है। इसको भरने के लिए इन चीजों की जरूरत होती है। दुर्गा अष्टमी को माता के खोइछा भरने का प्रावधान आज से नहीं बल्कि पौराणिक काल से चलता आ रहा है। संतान सुख प्राप्ति के साथ हर तरह की मनवांछित फल प्राप्त करने के लिए khoicha bhara jata hai. हालांकि यह khoicha संध्या काल में भरा जाता है। इसके लिए इन सामग्रियों का होना जरूरी है। khoicha भरने की परंपरा शुरू से है। लोग धर्म कर्म आस्था में जुड़ते गए और ईश्वर की कृपा मिलती गई। इससे पहले लोग माता के सामने अपने आंचल फैलाकर कुछ मांगते थे, कुछ पाने के लिए आंचल फैलाते थे। जैसे ही उसे माता की कृपा से फल प्राप्त हो जाता था, तब वह फिर पुनः अपना आंचल में लेकर कुछ आवश्यक सामान लेकर जाते थे और माता को श्रद्धा से अर्पण करते थे। उनसे प्रार्थना कर उन्हें शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने कहा, khoicha हमेशा अष्टमी की संध्या रात को भरा जाता है। इस दिन जागरण का होता है, जिसे देवी जागरण भी कहते हैं। khoicha भरने में इन चीजों की है जरूरत। सबसे पहले व्रती को अपने साथ पांच मिट्टी का दीपक अवश्य लेकर जाएं और उसे मंदिर में जरूर जलाएं। जैसे धान, दुबरी, हल्दी का गांठ वाला, पांच पीस पान, पांच सुपारी और मिठाई और बताशा। साथ साथ कुछ पैसा या द्रव और श्रृंगार का सामान मैया को चढ़ाया जाता है। अगर आप विस्तृत रूप से करना चाहते हैं तो साड़ी, साया, ब्लाउज सहित अन्य कई श्रृंगार सामग्री है। इसके साथ साथ पांच पीस पान अवश्य होनी चाहिए। इन सभी सामग्रियों को एक चुनरी में बांधकर ले और अपने आंचल में ढककर मंदिर ले जाएं। मैया के दरबार में जाएं और वहां मौजूद दरबार में पंडित जी को देकर मैया के चरणों तक पहुंचाने की अर्जी लगा दें। अष्टमी को देवी जागरण की पौराणिक महत्ता। कुछ जगह पर अष्टमी की रात को अरवा चावल को पीसकर पीठार बनाकर रात्रि जागरण में नए वस्त्र या अन्य कई सुख साधन के चीजों पर पत्थर छिड़क कर उन्हें जागृत करते हैं। मान्यता है कि जब मैया पूरी रात जागती है तो हम लोग क्यों ना जागे और सभी चीजों को जगाएं। मान्यताएं हैं कि ऐसा करने से सभी चीजें जागृत रहती हैं। अष्टमी व्रत 22 अक्टूबर को है। इस बार अष्टमी व्रत 22 अक्टूबर 2023 को है। इससे पहले सप्तमी को निशा पूजा है। उसमें निशा पूजा में मैया की पूरी तरह पूजा पाठ कर अष्टमी का भी जागरण कर माता की पूजा पाठ कर khoicha भरे। निश्चित ही हर मनोकामना पूर्ण होगी। इसके साथ साथ अष्टमी का दिन रात्रि जागरण का दिन है। हो सके तो उस दिन आप रात्रि जागरण करके मैया का पूजा अर्चना भजन कीजिए और मैया को अपने भक्ति की शक्ति से इतना प्रसन्न कर दीजिए कि वह आपको वरदान देने के लिए तत्पर हो जाए। अष्टमी व्रत 22 अक्टूबर को है। इस बार अष्टमी व्रत 22 अक्टूबर 2023 को है। इससे पहले सप्तमी को निशा पूजा है। उसमें निशा पूजा में मैया की पूरी तरह पूजा पाठ कर अष्टमी का भी जागरण कर माता की पूजा पाठ कर khoicha भरे। निश्चित ही हर मनोकामना पूर्ण होगी। इसके साथ साथ अष्टमी का दिन रात्रि जागरण का दिन है।
हो सके तो उस दिन आप रात्रि जागरण करके मैया का पूजा अर्चना भजन कीजिए और मैया को अपने भक्ति की शक्ति से इतना प्रसन्न कर दीजिए कि वह आपको वरदान देने के लिए तत्पर हो जाए। नवरात्र के नौ दिनों में देवी दुर्गा के नौ अलग अलग रूपों की पूजा की जाती है। नवरात्र की अष्टमी तिथि माँ महागौरी की पूजा के लिए समर्पित है। इसे महाअष्टमी या दुर्गा अष्टमी कहा जाता है। इस दिन महिलाओं द्वारा माँ दुर्गा को खोइछा भरने की परंपरा होती है। इस विधि को करने से जातक को मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। देवी दुर्गा की पूजा के लिए समर्पित नौ रातों के समूह को नवरात्र कहा जाता है। देवी दुर्गा अष्टमी तिथि को राक्षसों का विनाश करने के लिए प्रकट हुई थी। इसी कारण नवरात्र की अष्टमी तिथि का विशेष महत्व है। खोइछा भरने का महत्व। महाअष्टमी के दिन महिलाएं विधि विधान से माँ दुर्गा को खोइछा भरती हैं। मान्यता है कि माँ को खोइछा भरने से घर में सुख समृद्धि का वास होता है। दरअसल बिहार, झारखंड और यूपी जैसे राज्यों में बेटी की विदाई के दौरान खोइछा भराई की रस्म निभाई जाती है, जिसमें विवाहित बेटियों को विदाई के समय माँ या भाभी द्वारा चावल, हल्दी, सिक्के, फूल आदि कुछ चीजें दी जाती हैं, जिसे खोइछा कहा जाता है। खोइछा भरने की विधि। मनोकामना पूरी होने पर महिलाएं खोइछा भरती हैं, जिसमें पान, सुपारी, मिठाई, चावल, हल्दी, अक्षत आदि होते हैं। अष्टमी के दिन महिलाएं माता रानी का सोलह श्रृंगार कर माँ का खोइछा भरती हैं। इसके बाद माँ दुर्गा की विदाई की जाती है। इस दौरान महिलाएं श्रृंगार का सामान चुन्नी में बांधकर देवी माँ को अर्पित करती हैं।
हाँ।